Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे फिनॉल के बारे में, जो कि हमारे class 12 बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हम बात करते हैं बच्चों फिनॉल की बात करते हैं, ठीक है। देखो बेटा फिनॉल की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर फिनॉल होते क्या है फिनॉल, ठीक है। The aromatic hydroxyl compound which one or more hydroxyl group are directly attached to the aromatic nucleus are called phenols, जैसे बेंजीन। बच्चों देखो, अगर कोई हमारे पास एरोमेटिक कंपाउंड है, ठीक है, सपोज करो हमारे पास यहाँ पर एक एरोमेटिक कंपाउंड है जिसे हम लोग बोलते हैं बेंजीन, ये तो आप जानते हो बेंजीन रिंग है, ठीक। और इस बेंजीन रिंग के डायरेक्ट यहाँ पर क्या हो, एरोमेटिक न्यूक्लियस से डायरेक्ट कोई हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ जाए, जैसे यहां पर अगर मैं मानूं कि इससे कोई हाइड्रोक्सिल ग्रुप यहां पर जुड़ जाए, हाइड्रोक्सिल ग्रुप आए और इसके इस न्यूक्लियस से जुड़ जाए, तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ेगा लेकिन यहां से एक हाइड्रोजन रिलीज होगा, तो इसी को बोलते हैं फिनॉल, ठीक है। ये क्या बन गया, दिस इज फिनॉल। ये क्या बन गया, फिनॉल, ये फिनॉल। अब जरूरी नहीं कि केवल एक ही हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़े इसमें, इसमें हो सकता हो दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ जाएं, तीन जुड़ जाएं, चार जुड़ जाएं, ठीक है। तो जितने हाइड्रोक्सिल ग्रुप इसमें जुड़ेंगे उतने हाइड्रोजन एटम यहां से रिप्लेस होंगे। यही होता है हमारा क्या, फिनॉल। देखो यहां पर बताया गया है, यहां पर हमारा बेंजीन है। अब देखो बेंजीन से एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप यहां जुड़ेगा और जब हाइड्रोक्सिल ग्रुप इस बेंजीन रिंग से जुड़ेगा, बेंजीन से जुड़ेगा, तो हाइड्रोजन यहां से देखो रिप्लेस हो रहा है, ठीक है। तो ये यहां पर बन गया फिनॉल, ठीक है। यहां तक समझ गए कि फिनॉल क्या होते हैं। आगे चलते हैं बच्चों, आगे बात करेंगे बच्चों, यहां पर हम बात करेंगे, देखो यहां पर बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ फिनॉल। हम बात करते हैं बच्चों क्लासिफिकेशन ऑफ फिनॉल, फिनॉल का क्लासिफिकेशन। तो फिनॉल को तीन पार्ट में क्लासिफाइड किया गया है। Phenols are classified into three types. Three types का मतलब एक तो मोनोहाइड्रिक फिनॉल, मीनो मोनोहाइड्रिक हाइड्रिक फिनॉल का मतलब होगा बच्चों, देखो जैसे ये बेंजीन रिंग है, ठीक है, ये बेंजीन रिंग है और इस पर केवल अगर एक सिंगल OH हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ा हो तो ये बोलेंगे मोनोहाइड्रिक फिनॉल। क्या होगा बच्चों, मोनोहाइड्रिक हाइड्रिक फिनॉल, ठीक, ये मोनोहाइड्रिक फिनॉल हो गया। वहीं पर बच्चों अगर हम बात करते हैं डाईहाइड्रिक का मतलब होगा कि अगर किसी एरोमेटिक कंपाउंड से दो OH ग्रुप जुड़ जाएं, मैंने बताया था ना कि हो सकता हो एक हाइड्रोजन रिप्लेस हो, एक OH ग्रुप जुड़े, हो सकता हो दो हाइड्रोजन रिप्लेस हो, दो, तो अगर दो OH ग्रुप जुड़ जाएं, एक हमने यहां जोड़ दिया, एक हमने यहां जोड़ दिया, ठीक है, तो दो हाइड्रोजन OH ग्रुप यहां पर जुड़ रहे हैं, इसको बोलेंगे डाई हाइड्रिक फिनॉल, डाईहाइड्रिक फिनॉल, ठीक। आगे बच्चों बात करेंगे यहां पर ट्राईहाइड्रिक फिनॉल। ट्राईहाइड्रिक फिनॉल का मतलब होता है बच्चों जब थ्री OH ग्रुप जुड़े हों, है ना, ये बेंजीन रिंग है, ठीक है, और यहां पर तीन OH ग्रुप जुड़ जाएं, इसको बोलते हैं ट्राईहाइड्रिक फिनॉल, ठीक है। ये क्या है? ट्राईहाइड्रिक फिनॉल। क्यों? तो डाईहाइड्रिक का मतलब देखो एक बार फिर से समझ, मोनोहाइड्रिक फिनॉल का मतलब होता है जब सिंगल OH ग्रुप जुड़े, सिंगल हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़े। डाईहाइड्रिक का मतलब होता है जब दो OH ग्रुप किसी बेंजीन रिंग से जुड़ जाएं, और ट्राईहाइड्रिक का मतलब होता है जब तीन OH ग्रुप किसी एरोमेटिक कंपाउंड या बेंजीन रिंग से जुड़ जाएं, ठीक है। नोट करो बच्चों, फिर आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। देखो अब मोनोहाइड्रिक फिनॉल के हम बच्चों एग्जाम्पल देखेंगे। यहाँ पर मोनोहाइड्रिक फिनॉल के एग्जाम्पल देखो कौन कौन से हैं। देखो मोनोहाइड्रिक की अगर हम बात करते हैं बच्चों, मोनोहाइड्रिक फिनॉल की बात करते हैं तो यहाँ पर ये देखो ये फिनॉल दिया गया है, ये मोनोहाइड्रिक है। कार्बोलिक एसिड देखो यहाँ पर इसको कार्बोलिक एसिड के भी नाम से जानते हैं, है ना। तो देखो यहाँ पर इस तरीके से करेंगे, यहाँ पर OH जुड़ गया, तो ये फिनॉल है जिसे हम लोग कार्बोलिक एसिड बोलते हैं, ठीक। उसके बाद यहाँ पर देखो वन नंबर पे OH लगा हुआ है, तो इसको क्या बोलेंगे, alpha naphthenol, alpha one naphthenol. ये भी एक मोनोहाइड्रिक फिनॉल है हमारा। साथ ही साथ हम बात करेंगे यहाँ पर ऑर्थोक्रीसॉल, यानी ऑर्थोक्रीसॉल को दूसरे किस नाम से जानते हैं, मेथिल फिनॉल। ये भी हमारा क्या है, ये भी हमारा मोनोहाइड्रिक फिनॉल। तो ये तीनों क्या है हमारे मोनोहाइड्रिक फिनॉल हैं, ठीक है।
अब देखो बच्चों, आगे बच्चों हम बात करेंगे डाईहाइड्रिक फिनॉल। तो देखो डाईहाइड्रिक फिनॉल के हम दो एग्जाम्पल देख लेते हैं। डाईहाइड्रिक फिनॉल में एक तो आ जाता है मेटाक्रीसॉल, ठीक है, ये यहाँ पर जो दिया गया है, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिया गया है, ये हमारा मोनोहाइड्रिक फिनॉल में है यहाँ पर। अच्छा ये मोनोहाइड्रिक है, हाँ, मेथिल फिनॉल। और यहीं पर अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर क्या दिया गया, फोर मेथिल फिनॉल, ठीक है, तो ये भी मोनोहाइड्रिक चल रहा था, ठीक है। आगे देखो, और देखो एग्जाम्पल मोनोहाइड्रिक में, यहां पर जो फोर्थ नंबर दिया गया एग्जाम्पल मोनोहाइड्रिक फिनॉल कौन है, यहां पर दिया गया फोर हाइड्रो, हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड, ये भी हमारा मोनोहाइड्रिक फिनॉल है। उसके बाद टू हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड, ये भी हमारा मोनोहाइड्रिक अल्कोहल है। और फोर्थ दिया यहाँ पर दिया गया है फोर हाइड्रोक्सिल बेंजोएट, तो ये भी एग्जाम्पल है। अब देखो बच्चों बात करेंगे डाईहाइड्रिक अल्कोहल। डाईहाइड्रिक अल्कोहल क्या होंगे बच्चों? डाईहाइड्रिक अल्कोहल जिसमें दो OH हो, जैसे यहां पर ये दिया गया यानी benzene one two diol, benzene one two diol. दूसरा दिया गया है benzene one three diol, benzene three one four diol, ठीक है। तो डाई हाइड्रिक फिनॉल का मतलब जिसमें तीन बच्चों, सॉरी डाई का मतलब होगा जिसमें दो OH ग्रुप हमें देखने को मिले, ठीक है। आगे चलते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं आगे, और फिर बात करेंगे हम लोग ट्राईहाइड्रिक। ट्राई ट्राईहाइड्रिक फिनॉल में देखो बच्चों, ट्राईहाइड्रिक फिनॉल की अगर हम बात करते हैं तो जैसे यहां पर दिया गया benzene one three five triol, one number पे, थ्री नंबर पे और फाइव नंबर पे, तो यहाँ पर तीन OH ग्रुप लिखे जुड़े हुए हैं बेंजीन रिंग से, इसलिए ट्राईहाइड्रिक फिनॉल है, यानी बेंजीन वन थ्री फाइव ट्राइऑल। यहाँ पर दिया गया है benzene one two three, one two three triol, one two three, ये भी ट्राईहाइड्रिक फिनॉल है। यहाँ पर दिया गया benzene one two four triol, one two four triol, तो एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर, ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर एमसीक्यू पूछा गया, बहुत प्यारा क्वेश्चन है कि phenol are classify as monohydric phenol, dihydric phenol, trihydric phenol, all of these. तो तीनों टाइप के क्लासिफाई, तीन, अ, मतलब तीनों प्रकार के जो आंसर दिए गए वो सही हैं, क्योंकि फिनॉल क्या होता है, मोनोहाइड्रिक फिनॉल भी होता है, डाईहाइड्रिक फिनॉल होता है, ट्राईहाइड्रिक फिनॉल होता है, तो तीनों यानी ऑप्शन नंबर डी क्या।